हेलो दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा आप अपने मोबाइल के मदद से अपने YouTube channel के लिए प्रोफेशनल लोगो कैसे बना सकते हैं। जैसा कि अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो बिल्कुल ऐसा प्रोफेशनल लोगो बनाना हम सीखेंगे। इस video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए इस video को स्टार्ट कर लेते हैं। लोगो बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम Pixellab है। इस एप्लीकेशन को आप बहुत ही आसानी से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। सिंपली आपको अपने Pixellab एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ इमेज सर्च पर क्लिक करके कस्टम पर क्लिक करना है और यहाँ प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक करके ओके कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ न्यू टेक्स्ट पर डबल क्लिक करना है और यहाँ अपने चैनल के नाम का फर्स्ट लेटर लिखकर ओके कर देना है। इसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ इस Font वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ इस वाले Font को सिलेक्ट करके ओके कर देना है। इसके बाद इसको यहाँ से बड़ा करके यहाँ एडजस्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ मास्क पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है। इसके बाद यहाँ इसके नीचे वाले पार्ट को कुछ इस तरह से रिमूव करके डन कर देना है और यहाँ स्क्रॉल करके ऊपर आना है और यहाँ कॉपी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ फिर मास्क पर क्लिक करके यहाँ आउट पर क्लिक करके डन कर देना है और यहाँ स्क्रॉल करके कलर पर क्लिक करके इसका कलर चेंज करके डन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करके यहाँ कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से इसका भी कलर चेंज करके डन कर देना है और इसके बाद इन दोनों को यहाँ एडजस्ट कर देना है। एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है और यहाँ से इस वाले PNG को सिलेक्ट करके इस वाले पार्ट को क्रॉप करके डन कर देना है। इसके बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कलर का, इस पर क्लिक करके इसको इनेबल करके डन कर देना है और इसको कुछ इस तरह से एडजस्ट कर देना है। इसके बाद फिर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है और यहाँ इस वाले PNG को सिलेक्ट करके राइट साइड वाले पार्ट को क्रॉप करके डन कर देना है। इसके बाद यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ इरेज कलर पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है और इसके टॉलरेंस को फुल करके डन कर देना है। फिर आपको यहाँ स्क्रॉल करके ऊपर आना है और यहाँ कलर पर क्लिक कर देना है।
और इसको यहाँ से इनेबल करके इसका कलर चेंज करके डन कर देना है और इसको यहाँ कुछ इस तरह से एडजस्ट कर देना है और यहाँ स्क्रॉल करके ऊपर आना है और यहाँ टू बैक पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ कॉपी पर क्लिक करके इसको कॉपी कर लेना है और यहाँ क्रॉप पर क्लिक करके राइट साइड वाले पार्ट को सिलेक्ट करके डन कर देना है और इसको यहाँ से कुछ इस तरह से एडजस्ट कर देना है। एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ टू बैक पर क्लिक कर देना है। इसके बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करना है और इन सबको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करके ओके कर देना है और यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ शैडो पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है और इसके ब्लर रेडियंस को 15 और एक्स को 10 पर सेट करके डन कर देना है। इसके बाद यहाँ एम्बॉस पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद इसके एंगल को 270 से 280 के बीच में रखना है और इसके इंटेंसिटी 100, लाइट 100, हार्डनेस 100 और बेवेल 20 पर सेट करके डन कर देना है। इसके बाद यहाँ 3D shape पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है और इसके व्यू टाइप को ऑब्लिक पर क्लिक करके डेप्थ को 1 और डार्कनेस को 60 पर सेट करके डन कर देना है और इसको यहाँ सेंटर पर एडजस्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके शेप पर क्लिक करना है और इसके रेडियस को 100 और इसका ओपेसिटी 0 और स्ट्रोक को 10 पर सेट करके इसका कलर यहाँ से चेंज करके डन कर देना है और इसको यहाँ एडजस्ट करके यहाँ से टू बैक कर देना है। इसके बाद यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ शैडो पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है और इसका ब्लर रेडियस 15 और इसके एक्स को 10 पर सेट करके डन कर देना है। इसके बाद यहाँ एम्बॉस पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है और इसके एंगल को 280 पर सेट करके इसका इंटेंसिटी 20, लाइट 10, हार्डनेस 100 और बेवेल 40 पर सेट करके डन कर देना है। इसके बाद यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ न्यू टेक्स्ट पर डबल क्लिक करके यहाँ अपने चैनल का नाम लिखकर ओके कर देना है और इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ Font पर क्लिक करके इस वाले Font को सिलेक्ट करके ओके कर देना है और इसको यहाँ कुछ इस तरह से एडजस्ट कर देना है। इसके बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करना है और इन सबको सिलेक्ट करके इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ओके कर देना है।
लास्ट बार आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है और यहाँ से इस वाले इमेज को सिलेक्ट करके इस वन रेशियो वन पर क्लिक करके डन कर देना है। इसके बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आना है। यहाँ रिलेटिव साइज पर क्लिक करके विड्थ को हंड्रेड करके डन कर देना है और यहाँ टू बैक पर क्लिक करके इसको कुछ इस तरह से यहाँ एडजस्ट कर देना है। आप देख सकते हैं हमारा लोगो बनकर तैयार है। अब इसे सेव करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करके सेव एज इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ फॉर्मेट पर क्लिक करके Png पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ कस्टम पर क्लिक करके वेरी हाई सिलेक्ट करके सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है। ये लोगो आपके फ़ोन के गैलरी में सेव हो जाएगा। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।